एलो दोस्तों स्वागत है आपका मेरे चनल रोश्णी होम आइडिया में नहीं है डिफरेंट स्टाइल में लोकी की सबजी आप भी इस तरह बनाएंगे तो जो भी लोकी नहीं खाता होगा वो भी लोकी का सौकीन हो जाएगा तो बढ़ते हैं हमारी रेसिपी की तरफ अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आते हैं तो मेरे चनल को सस्क्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं जिससे मेरे आने वाले लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे बैन लिया है जिससे मैंने मेडियम फ्लेम पे चालू कर लिया है यहां मैंने 20 ग्राम लोग के लिए जिससे मैंने कद्दू कस कर लिया है अब इससे हम पैन में डाल देंगे इससे हम अच्छी तरीके से चला लेते हैं दोस्तों लोगी को मची तरीके से चला लेते हैं जिससे हमारी लोगी हर तरह से पक जाए देखे दोस्तों हमारी लोगी का थोड़ा कलर चेंज हो चुका है और यह सॉफ्ट भी हो चुकी है इससे हम थोड़ा से चला लेते हैं अब हम गेस का फ्लेम बंद कर देते हैं और इससे किसी प्लेट में निकाल लेते हैं यहां मैंने एक पैन लिया है इसमें मैंने तीन से चार बड़े चमच के करीब ओईल डाला है ओईल को थोड़ा गरम होने देंगे अब हम इसमें एक छोटी चमत जीरा डालेंगे जीरा को थोड़ा तरकने देंगे तीन से चार लॉंग फ्लेम को स्लो कर दिया है दो हरी लाइची दो तेज पत्ते इसे चला देती हूँ मैं और दो हरी मिर्च बच्चों कारण मैंने मिर्च को थोड़ा बड़ा रखा है अब इसे मैं चला देती हूँ दो मिडियम साइज के प्याज इसे मैंने कद्दू कस कर लिया है इसे मैंने कद्दू कस किया है मैंने इसे मिक्सी में नहीं पिसा है प्याज को हम गोल्डन ब्राउन होने तक चलाएंगी एक चम्मच लसन द्रक का पेस्ट इसमें डाल देते हैं इसे भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं हमारे प्याज गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं इसे हम चला लेते हैं अब हम इसमें दो मिडियम साइज के टमाटर जिसे मैंने कद्दू कस कर लिया है उसे मिक्स कर देंगे इसे अच्छी तरीके से चला लेते हैं आप सबको पता है कि हम टमाटर डालने के बद नमक जरू डालते हैं तो यहां मैंने एक टेबल इस्पून नमक लिया है नमक आप अपने स्वाद के नुसार भी ले सकते हैं अब हम इसे मिक्स कर देते हैं अब हम इसे थोड़ी देर कर ठक कर रख देते हैं इसे अब हम चेक कर लेते हैं अभी हमारे टमाटर ठीक तरीके से नहीं पके हैं इसे हम चला लेते हैं जब यह थोड़ा ओइल ना छोड़ने लगे तब तक हम इसे पकाते हैं देखिए दोस्तों इसमें से ओइल आने लगा है मतलब यह पक चुका है इसे हम चला लेते हैं अब हम इसमें सभी मसाले मिला लेते हैं यहां मैंने एक चोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर लिया है आदा चोटी चम्मच हल्दी पाउडर दो चोटी चम्मच धनिया पाउडर अब हम मसालों को अच्छे तरीके से चला लेते हैं हमारे मसाले अच्छे तरीके से मिक्स हो चुके हैं यहां मैंने दो बड़े चम्मच टमेटो सॉस लिया है दोस्तों यह ऑप्शनल है कभी आपको अच्छा लगता हो तो आप इसमें डाल सकते हैं नहीं तो आप इसे अवाइड भी कर सकते हैं इससे हम अच्छे तरीके से चला लेते हैं यहां मैंने बेशन लिया है मैंने यहां पर देड़ बड़े चम्मच बेशन डाला है इससे भी हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेते हैं इससे हम पांस से दस सेकेंड के लिए चलाएंगे यहां मैंने दही लिया है दही को भी मैंने दो बड़े चम्मच डाला है अब हम इससे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेते हैं दही डालने से सबजी का टेस्ट और भी बढ़ जाता है इसलिए मैं इसमें दही एड़ किया है 25-30 सेकेंड के लिए हम इसे चलाएंगे यहां मैंने लिया है कस्तूरी में थी इसे हम हाथों से क्रस्ट कर लेते हैं और इसमें डाल देंगे कस्तूरी में थी आपके बस हो तो आप इसमें डाल सकते हैं मेरे पास थी तो इसलिए मने डाल दिया है इससे हम अच्छी तरीके से चला लेंगे दोस्तो अब हम इसमें लोकी एड करेंगे अब लोकी को भी हम मसालों में अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे देखे दोस्तो मैंने लोकी को अच्छी तरीके से मसालों में मिक्स कर लिया है अब हम इसमें एक से देड़ गलास पानी डाल लेंगे अब हम इससे ढखकर पांच से साथ मिनिट के लिए पकने देंगे चलिए दोस्तो अब चेक कर लेते हमारी सबजी पक चुकी है क्या देखे दोस्तो हमारी सबजी पक चुकी है अब हम इससे चला लेते हैं अब हम इसमें आदा छोटी चमच गरम मसाला मिलाएंगे अब इससे मच्चे तरीके चला लेंगे अब हम इसमें बारी कटावा हरा धनिया मिलाएंगे देखे दोस्तो कितनी बड़िया हमारी लोकी की सबजी बन के तयार है देखे दोस्तो डिफरेंट स्टाइल में लोकी सबजी बन के तयार है आई होब आपको इससी पसंद आई होगी आप भी रेसिपी को ट्राय करिए दोस्तो और कमेंट वॉक्स में मुझे कमेंट करके जरूर रताइए कि आपको इससी लगी है मुझे आपकी कमेंट का इंतजार रहेगा अगर आपको में रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चनल को सस्क्राइब लाइक और शेर करना ना भूले मिलते हैं नेक्स्ट आइडिया के साथ